हेलो गाइस, नवी मुंबय, नोईडा और भुवनेश्वर के बाद, मैं आज गुजरात के एमदबाद सिटी के प्रोजेक्स के बार में बात करने वाला हूँ सिटीवाज मेगा प्रोजेक्स सीरीज के तीन वीडियो काफी सक्सेस उन रहे हैं अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखा हैं तो प्लीज एक बाद चेक आउट कर लेना मैं कार्ड ने तो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा लेकिन आगे बढ़ने से पहले बता दूँ मेरा नाम है दिनेशे निवा वाचिंग वाजरम चानल जिसमें हर दिन ऐसे ही इंडिया के इंफर्स्ट्रक्चर डवलपमेंट की उपर एक नई वीडियो आती है और ऐसी अपडेट्स और टॉपिक्स रेकेमेंट करने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉल्लोर मेसेज भी कर सकते हैं लिंक विल बी इन दे डिस्क्रिप्शन तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं एहमदबाद जो पहले एहमदबाद के नाम से भी जाना जाता था इंडिया के सबसे बड़े सिटी में से एक है और ये सिटी गुझरात की फॉर्मर कैपिटल भी है फेमस टूरिस्ट अट्रैक्शन का ये सिटी साबरमती रिवर के बैंक्स पर लोकेटेड है और अपने वर्ल्ड फेमस कॉटन टेक्स्टाइल्स, माउथ वाटरिंग स्नैक्स, डायमेंड कटिंग और बहुत कुछ चीजों के लिए जाना जाता है इस सिटी का पॉपलेशन अल्मोस्ट 8.1 मिलियन है जो की एक बहुत बड़ा नमबर है वेल मैं ये सिटी एक बार विजिट करना चाहता था क्योंकि मेरे कुछ फ्रेंज वहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं बट ड्यू टू वाइरस मैं नहीं जा पाया बट डेफिनेटली फ्यूचर में मैं जरूर इस सिटी को विजिट करूँगा तो चलिए अभी प्रोजेक्स के बार में बात करते है साबरमती रिवर्फरंट फेस्टू साबरमती रिवर्फरंट प्रोजेक्स के फेस्टू के अकॉर्डिंग साबरमती रिवर्फरंट के वेस्टन बैंक के डेवलोप्मेंट के साथ साथ इस्टन बैंक और दोनों साइट्स पर एक एक्स्टेंशन को जल्दी एक्सेक्यूट किया जाएगा एक्स्टेंशन की प्लाइन में एक्स्टेप्ट एंबार्थमेंट शामिल है जहां एक्टिव और ग्रीन डेवलेब्मेंट के लिए ट्रीज लगाए जाएंगे Phase 2 में डफनाला से इंदिरा ब्रीच के इस्टन साइड में 5.8 किलो मेटर और वेस्टन साइड में 5.2 किलो मेटर की दूरी पर रिवर के किनारों का एक्स्टेंशन सामिल है इससे रिवर्फ्रंट की टोटल लंबाई करीफ 34 किलो मेटर हो जाएगी प्रोजेक के लिए 850 करोड रुपीज का estimated आउटले अलग से रखा गया है फेस्टू के लिए concept planning और design का काम पूरा कर लिया गया है और principle approval भी देग दी गई है फेस्टू के area में development work के लिए hydrology के साथ साथ hydraulic study पूरा कर लिया गया है और इसका verification national institute of hydrology रोर की द्वार किया जा रहे फेस्टू river के east और west sides के बीच डारेक्ट और additional connectivity प्रोवाइड करेगा रिवर फ्रेंट के use से traffic jam और pollution कम होगा बेरेज कम ब्रीज का construction से नदी में water level maintain रखने में भी मदद मेलेगी इससे नर्मदा कैनल में maintenance के दोरान 10 से 15 दिनों तक city की पानी की requirement को पूरा किया जा सकेगा कीपी sufficient water को store किया जाएगा रोड network, parks के साथ, residential और commercial development के साथ रिवर के दोनों किनारों पर एक stepping promenade के भी planning बनाई गई है phase 2 में दोनों तरफ green belt, children play area, food plaza और एक amphitheater होगा एहमदाबाद metro एक urban mass rapid transit system है जिसे गुजरात metro rail corporation GMRC limited द्वारा बनाया जा रहा है जो पहला metro link express और गांधी नगर और एहमदाबाद मेगा के नाम से भी जाना जाता था February 2016 में गुजरात government ने 2016-17 के state budget में 2 करोड की sum allocate की और phase 2 की detailed project report DPR तयार करने के लिए Delhi Metro Rail Corporation को appoint किया DPR के draft के according गांधी नगर में महात्मा मंदिर को connect करने के लिए 18.52 km line 2 को northward direction की और extend करने की planning है और इसमें GIFC के लिए एक branch line होगी February 2019 में इंडिया के union cabinet ने दो corridors के साथ 28.25 km के phase 2 के construction को approval दी इसका foundation stone Prime Minister of India नरिंदर मोधी के द्वारा रखा गया था एंडवार Metro का phase 2 28.25 km लंबा है और इसमें phase 1 की 18.52 km line 2 जो red line के नाम से भी जाना जाता है उसके extension के रूप में दो elevated corridor शामिल है जो motera cricket stadium से GNLU की और northwards की और एंड गांधी नगर से मात्मा मंदिर तक जाते है GNLU station पर 5.42 km के छोटी spur line साबरमती river के across gift city से जुडेगी phase 2 का estimated cost लगग 5,348.17 करोड रुपे है phase 2 के construction के लिए दो contracts एफकॉन infrastructure और रंजीत बिल्डकॉन को 2020 के quarter 4 में एक tender process के बाद दिये गए थे GMRC ने प्रोजेक्क के लिए deadline अभी तक reveal नहीं किया है बट मेरे हिसाब से phase 2 2026 तक complete हो जाएगा साबरमती station redevelopment साबरमती station को Indian Railway Station Development Corporation IRSDC द्वारा Public Private Partnership Model के साबरमती station redevelopment के लिए चुना गया है स्टेशन के बिल्डिंग में इंडिपेंडेंस इंडिया के समय फेमस डांडी माच और महात्मा गांदी लेट सौल्ड मूवमेंट की थीम होगी साबरमती station redevelopment planning का एम पैसेंजर्स की easier movement के लिए existing दो साबरमती stations साबरमती station meter gauge और साबरमती junction station board gauge को फिर से revamp और connect करना है The upcoming Mumbai Ahmedabad High Speed Bullet Train जिसे National High Speed Rail Corporation Limited NHS RCL द्वारा develop किया जा रहा है उसे दोनों stations के 20 गुजरने की उम्मीद है IRS DC के according दोनों station का redevelopment और एक दूसरे के साथ integration किया जाएगा जिससे passengers को smooth और easier access provide किया जा सके इस integration में High Speed Bullet Train corridor तक पहुँचने का passage भी होगा साबरमती station को 125 करोड की cost से redevelop करने का proposal दिया गया है और development का proposal site लगभग 19,55,000 square kilometers का होगा 4. एहमदबाद धोलेरा expressway एहमदबाद city और धोलेरा metro city में इसे 10 lane तक बढ़ाने के provision के साथ 6 lane का dual carry wage highway बनाया जाएगा initially इस 4 lane format में east side 2 lane के साथ बनाया जाएगा और future में इसे बढ़ाया जाएगा industrial corridor and central government द्वारा incurred इसकी estimated cost लगभग 900.39 करोड है expressway smart city डोलेरा को एहमदबाद और भावनगर से जोड़ेगा तीन cities को जोड़ने के अलावा ये वटामान और पिपली से भी गुजरेगा और 128 km पर आवर की proposed design speed के साथ region के भीतर high speed transit को enable करेगा गुजराद infrastructure development board expressway project के लिए nodal agency के रूप में काम कर रहा है और गुजराद state road development corporation limited execution agency के रूप में काम कर रहा है जिन ministries के अंडर project की overall responsibility है और ये project DMIC यानि की दली मुंबई इंडिस्टिरल कोरिडोर का भी पाट है इसका काम अभी जोरो शोरो से चल रहा है और ये project मार्च 2023 तक ready और operational हो सकता है number 5 Mumbai एमदाबाद high speed rail corridor Mumbai एमदाबाद high speed rail in other words bullet train project 508.17 km under construction high speed rail line है जो मुंबई माराच्टर को एमदाबाद गुजराच से 12 stations के तुरू connect करेगा इस project की estimated cost लगबग 1.1 lakh करोड रुपे है इस project को National High Speed Rail Corporation Limited NHS RCL द्वारा जैपान से 50 साल के लिए 88,087 करोड रुपीज के लोन के तुरू 0.1% interest rate पर execute किया जा रहा है जिसका repayments bullet train के operational होने के 15 साल के बाद देना है लाइन्स पर train 320 km पर आवर की speed से ग्राउंड से 10-15 मिटर उपर एक elevated वायर टक पर उपरेट करेगी मुंबे को छोड़ कर जा 3 मेगा टनल बोरिंग मशीन TBM का यूज करके underground line का construction किया जाए मुंबे और थानी stations के बीच ये line समुदर के नीचे थानी क्रिक में लगबग 2 km तक चलेगी लाइन के rolling stock में शिंका सेन E5 ट्रेंज शामिल होंगे जो 320 km पर आवर के operational speed के साथ 350 km पर आवर के maximum speed से चलने में capable है इस project का foundation stone इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरिंदर मोदी और जपान के एक्स प्राइम मिनिस्टर शिंजो आवे द्वारा रखा गया था जिसके बाद वडोदरा में 4000 employee training center के लिए construction वर्क शुरू हुआ था इंडियन government ने 15 August 2022 की deadline fix की थी बट reality में कुछ अलगी हो रहा है बुजरात में तो काफी काम हो गया है बट महाराष्टर में ये project बहुत problem face कर रहा है जिसके होजे से मुझे लगता है कि ये project शाह से 2024 या 2025 तक बन जाएगा इस project की regarding मैंने एक video भी बनाया है अगर वो आप देखना चाहते हो तो मैं उपर cards में दे दूँगा नमबर 6 Sports Complex at NID Many public spaces और facilities के बीच ये project दो significant sports facilities भी offer करता है इन facilities को city में इसके location और आसपास के reference में प्रपोस किया गया है ये शापूर में neighborhood level की facility से लेकर पलाडी में city level sports अब तक है इस sports complex में tennis, cricket, football, basketball और skating ring जैसे various sports शामिल होंगे इसमें cafe के साथ gym और jogging की भी facility होगी city और आसपास के area में इसके location के reference में sports facility का प्रपोस किया गया है ये city level sports park riverfront के west side में NID के पीछे located है फलाडी sports park का total area 35,875 square meters है और शाहपूर sports park का total area 7,472 square meters है जैसे एमदमाद के project develop हो रहे है मुझे लगता है कि ये भी जल्दी से develop हो जाएगा सिटी के अंदर और बाहर जाने वाले commuters को गुजरात के नौर्थ और सरुशत्र की और एक seamless traveling experience करने की intent से स्टेट ने सनान सरकल और चिलोडा के बीच एक सरकेज गांदी नगर हाईवे को छे लेन का बनाने के लिए अपनी consent प्रोवाइड की है ये project पहले से ही चल रहा है इसमें 7 flyovers और railway over bridges शामिल है जिसमें 4.5 km elevated corridor भी शामिल है उजाला सरकल, सनान्स छोकडी, पकवन क्रोस रोड, वैशनोदेवी सरकल, उनवर्ष नडाल जंक्षन, सरगासन क्रोस रोड और इंफो सिटी सरकल जैसे जंक्षन पर जल्दी 6 lane के flyover होंगे इसके अलावा 16 भगवन जंक्षन से जाइडस क्रोस रोड तक एक elevated flyover की planning बनाई गई है एडिशनली 16 साइंस सिटी में existing 4 lane bridge को widened किया जाएगा NH 147 के 45 km लंबे सेक्षन के साथ पूरे काम पर लगबग 846 करोड रुपे का खर्च होएगा इसका latest update है कि काम काफी अत्तक हो गया है और इस साल complete हो जाएगा दिल्ली Mumbai Industrial Corridor DMIC इंडिया की सबसे ambitious infrastructure project में से एक है इसे एक global manufacturing और investment destination के रूप में develop किया जा रहा है जो 1483 किलोमेटर लंबे high speed capacity वाले western DFC का use कर रहा है DFC के साथ नए logistics sub, manufacturing cities and residential townships डवलप करने की planning है The entire DMIC area passes through 8 states and 2 union territories DMIC area में आने वाले states में उत्राखंड, डली, उत्तरप्रदेश, हरियाना, राजस्तान, मध्यप्रदेश, गुजरात और महराष्टरा वाइल the union territories are दमन और दियू और दादर नागरह वेली और क्योंकि गुजरात से गुजरते हैं तो obviously एमदाबाद से होकर जाएगा DMIC का proposed area 4,36,484 square kilometer का है जो इंडिया के geographical area का 13.8% है और DMIC के phase 1 का part दोलेरा एमदाबाद investment region को develop करना है एमदाबाद डोलेरा investment region वडोदर एमदाबाद में dedicated freight corridor से लग बग 100 km की दूरी पर located होका गुजरात गवर्मेंट ने डोलेरा को special investment region के रूप में designated किया है और development के लिए plans के preparation शुरू कर दी है गुजरात गवर्मेंट ने greenfield port के development के लिए डोलेरा को भी shortlisted किया है नमबर 9, dedicated freight corridor dedicated freight corridor के planning बनाई जा रही है ताकि इसे goods को north के industrial heartlands और eastern और western coast के ports तक cheaper, faster और more reliable तरीके से transport किया जा सके eastern और western routes के साथ इस dedicated freight corridor की estimated cost लगबग 12 billion USD है western dedicated freight corridor 1504 km double line electric track तक फैला हुआ है जिसमें से 565 km गुजरात के एमदबाद, वडोदरा, सूरत, अंकलेशवर, भरूच, आनन्द और पालनपूर से होकर गुजरेंगे नमबर 10, sports complex in नारनपूरा Union Sports Ministry और एमदबाद Municipal Corporation, AMC के consultation के बाद हाली में एक plan finalized हो रहा है शास्तिनगर में वर्दान टावर के पीछे का एक large plot, athletics के लिए complex के लिए चुना गया है प्रोजेक को AMC के साथ partnership में किया जाएगा The complex will be spread over 18,000 square meters with sporting facilities on 77,000 square meters इसमें एक Olympic size के athletic track होगा जिसमें 8 tennis court होगे जिसमें international tennis matches के लिए एक court भी शामिल होगा Olympics event के लिए दो swimming pool और एक special track और field facility भी शामिल होगी Last and number 11, PCPIR गुजरात PCPIR Ministry of Chemicals and Fertilizers government द्वारा declared 4 PCPIR में से एक है PCPIR policy 2007 के according यह दहेच भरूचनी और Gulf of Combate के पास located है गुजरात PCPIR में 452.95 square meters का एरिया शामिल है और existing road gauge rail, NH8, state highways and other roads, sea and air connectivity, strategic location का advantage है और इसे node number 14 के रूप में भी पैचाना जाता है Proposed Dedicated Fright Corridor को दोनों किनारो 150 km की range में प्रपोस DMIC भी है Chemicals, Petrochemicals और other productions को transportation और export की सुविधा के लिए इसे कमभात की गल्फ के पास port और GMB द्वारा बनाया रखा गया रोरो फेरी सर्विस प्रोवाइड की जाती है और इस PCPIR region में एमदबाद भी शामिल है और इसके वज़े से केई chemicals और other productions एमदबाद में होएंगे So guys ये थे वो 11 projects आपको क्या लगता है इस सब projects के बारे में Do let me know in the comments और आप कौन से project के बारे में जादा interested है वो भी मुझे comments में ज़रूर बताईए और इस वीडियो के लिए इतना ही कि अपको आपको को बारे में जर्दाद में